Hello everyone, welcome back to my YouTube channel moms funway teaching और मेरा नाम है साधना। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बात करने वाले हूँ kg क्लास के बच्चों के लिए hindi ki worksheet के बारे में। तो इस वर्कशीट के माध्यम से आप बच्चे को बहुत ही आसानी से, ईजिली से, फन वे में पढ़ा सकते हैं। बच्चा बोरिंग नहीं फील करेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे मेरी एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो पसंद आएगी, हेल्पफुल लगेगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल में आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें जिससे कि मेरे आने वाली हर एक नई वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। यह वर्कशीट kg क्लास के लिए भी है, हाँ, है ना, और class 1 प्रेप किसी भी क्लास के लिए अप्लाई कर सकते हैं। स्टार्टिंग में जैसे kg में जो होता है, स्टार्टिंग में थोड़ा सा उसको ईजिली वे में पढ़ाया जाता है, उसके बाद धीरे धीरे वो जो है थोड़ा सा कोर्स टफ हो जाता है। तो लगभग kg और kg का जो लास्ट का जो सिलेबस होता है, यानी कि फाइनल टर्म में जो कुछ पढ़ाया जाता है, वो class 1 में एक तरीके से रिवीजन टाइप में रहता है। तो आप इसको kg, युग सीनियर kg और class 1 तीनों क्लास के बच्चों के लिए आप दे सकते हैं। यह मिक्स वर्कशीट है, ठीक है। तो सबसे पहले आप इस तरीके से बना के दे सकते हैं कि अ से अह तक पूरा करो, ठीक है। कुछ मैंने अल्फा वर्णमाला लिख रखी है, आ, ये है स्वर, ठीक है। तो कुछ स्वर मैंने लिखे हैं, कुछ छोड़ रखे हैं। तो जैसे अ लिखा है तो यहाँ पे आप बच्चे को आ लिखने के लिए बोले, अ आ, फिर यहाँ हो जाएगा छोटी ई, फिर बड़ी ई लिखा है, फिर छोटा उ, बड़ा उ, फिर री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, अह, ठीक है। इस तरीके से आप बच्चे को दे सकते हैं। उसके बाद इसको कलरिंग करने के लिए बोलिए तो बच्चा बहुत ईजिली वे में कलर करेगा, उसको अच्छा लगेगा, ठीक है। और नेक्स्ट आप वर्कशीट बना सकते हैं, जैसे ये मैंने वो स्वर के लिए बनाया, इसको आप व्यंजन के लिए बना सकते हैं। बच्चे को साथ इस तरीके से दीजिए और उसको बताइए कि ये स्वर हैं, ये व्यंजन है, ठीक है। तो जैसे क लिखा है तो क के बाद बच्चा यहाँ खुद से लिखेगा ख, ग, घ, अंग, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, अ, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, फ, स, ह, क्ष, त्र, ज्ञ। ठीक है, इस तरीके से आप व्यंजन को पूरा करने के लिए दे सकते हैं। साथ ही में जब बच्चा इस तरीके से सीख जाए तो उसको जैसे हम लोग मैथ में comes before, what comes before, what comes after, between, इस तरीके से बना के देते हैं। इसी तरीके से आप हिंदी में वर्कशीट बना के दे सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिखा है बाद में क्या, पढ़ो, समझो और लिखो। ठीक है, यहाँ पे मैंने लिखा है प, तो प के बाद क्या आता है फ, तो बच्चा यहाँ पे लिखेगा फ। यहाँ लिखा है क, क के बाद आता है ख, ख लिखना है। फिर य, य के बाद आएगा र, ज है, ज के बाद आएगा झ। इस तरीके से बच्चे को आप वर्कशीट बना के दीजिए, साथ में इसको कलरिंग करने के लिए बोलिए। ठीक है, नेक्स्ट वर्कशीट है, यहाँ पे लिखा है मैंने बीच में क्या, कुछ इधर लेफ्ट साइड राइट साइड दिया हुआ है, इसके बीच का जो वर्णमाला होगी यानी कि बीच का जो अक्षर होगा उसको यहाँ पे फिल करना है। तो च, छ, ज, ठीक है, प, फ, ब, य, र, ल, इसको फिर बच्चे को कलरिंग करने के लिए बोलिए। फिर लिखा है मिलाकर शब्द बनाओ। ठीक है, जब बच्चे को अक्षर लिखना आ जाए तो उसके बाद बच्चे को शब्द की पहचान करवाएं, शब्द बनाना सिखाएं। पहले एक एक अक्षर, उसके बाद दो अक्षर वाले शब्द बिना मात्रा के सिखाएं। तो क, यहाँ पे मैंने र लिख दिया, इधर कुछ वर्ड्स दिए, सॉरी कुछ अक्षर इधर भी दिए हैं, इनसे मिला करके, इन दोनों से मिला करके यहाँ पे शब्द बनाना है। तो क, र, कर, भ, र, भर, च, र, चर, प, र, पर, ड, र, डर। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे जैसे मैंने दो अलग-अलग अक्षर बना के दिए हैं, इसको मिक्स करके मिला करके यहाँ पे अक्षर शब्द बनाने हैं। ठीक है, तो ज, ल, ज, जल। ठीक है, साथ में बच्चे को इसका उच्चारण करने के लिए बोलिए, बच्चा साथ में अक्षर को मिला करके पढ़े। ठीक है, लिखने के साथ साथ वो पढ़े भी, बोले ज, ल, जल, फ, ल, फल, क, ल, कल, ह, ल, हल, च, ल, चल। ठीक है।
फिर है मिलाकर लिखो। यहाँ पे देखिए जैसे लिखा है क म ल, इससे कौन सा शब्द बनेगा? कमल। ठीक है, इसको मिला करके बच्चा पढ़े क म ल कमल, फिर उसको लिखे कमल। क द म कदम, क ह र कहर। ठीक है, अब इसी तरीके से फिर यहाँ पे अलग अलग अक्षर लिख करके इस तरीके से बच्चे को मिला करके लिखने को बोले। चहल चहल चहल, न ह र नहर, ब ह न बहन। इस तरीके से बच्चे को तीन अक्षर वाले शब्द, दो अक्षर वाले शब्द, चार अक्षर के शब्द, ठीक है, आ, इस, इसके साथ इसको डिक्टेशन भी बच्चे को बोलिए, इससे बच्चे को शब्द याद हो जाएंगे। ट ह ल टहल, म ह ल महल। ठीक, उसके बाद यहाँ पे दिया है मैंने रिक्त स्थान भरो। यहाँ पे बच्चा मिला मिला करके शब्द बना रहा था अक्षर को। यहाँ पे कुछ दो शब्द को, दो अक्षर को मिला करके मैंने शब्द बनाया है। उसके बाद इसको पूरा करना है। तो ड़क, तो सड़क, इसके साथ अगर आप बच्चा इस तरीके से नहीं कर पा रहा है तो इसके साथ आप सड़क की पिक्चर ड्रॉ कर दीजिए, तो उससे बच्चा आसानी से कर लेगा। ठीक है, तो सड़क, नहर नहर, चहल चहल, और ये है वन, तो यहाँ पे उपवन कर सकते हैं। ठीक है, उपवन, चार अक्षर का शब्द उसको आता है तो हन, दहन, क द म कदम। यहाँ पे उपवन की जगह उसको नहीं आता है चार अक्षर का शब्द, तो वो पवन भी कर सकता है, उपवन न करके वो पवन लिखे। ठीक है, कमल कमल कमल, कलम, डगर, मगर। ठीक है, इस तरीके से तीन अक्षर के शब्द उसको बच्चे को लिखने के लिए बोलिए। साथ ही उसको जब बार बार बच्चा शब्द लिखेगा तो उसको शब्द याद भी हो जाएंगे, क्योंकि बच्चों को लिखने के लिए भी आता है कि तीन अक्षर के शब्द लिखिए। ठीक है, चार अक्षर के शब्द लिखिए, दो अक्षर के शब्द लिखिए। फिर है यहाँ पे रिक्त स्थान भरो। पहला अक्षर दिया हुआ, इस, इससे इससे शब्द बनाना है, तो घ लिखा है तो घ र, च र, ड र, प र, प ल, कुछ भी बना सकता है बच्चा। व न, ह ल। ठीक है, ये हैं दो अक्षर के शब्द।
उसके बाद मिलते जुलते शब्द बनाने हैं। इस तरीके से जैसे इंग्लिश में होता है राइमिंग वर्ड्स, वैसे हिंदी में होते हैं मिलते जुलते शब्द, ठीक है। तो जैसे पानी तो हो जाएगा नानी, ज्ञानी, इस तरीके से शब्द बनाए। जल, जल का क्या हो जाएगा? हल, थल, काला तो हो जाएगा माला, जाला, काम, काम का क्या हो जाएगा मिलता जुलता शब्द? नाम। आग, आग का क्या हो जाएगा? साग। इस तरीके से बच्चे को मिलते जुलते शब्द के लिए वर्कशीट आप बनाइए। साथ ही में जैसे नेक्स्ट दिया है मिलाकर शब्द लिखो, ये चार अक्षर के शब्द हैं, तो नट खट तो क्या हो जाएगा? नट खट, क्या हो गया? नट खट। फिर है पन घट, तो क्या हो जाएगा? पन घट। शरबत हो जाएगा शरबत। साथ ही बच्चे को वर्कशीट बना करके दीजिए, उसके बाद डिक्टेशन बोलिए, फिर पढ़ने के लिए बोलिए, बार बार बच्चे को रीडिंग कराइए। जितना ही आप रीडिंग करवाएंगे और डिक्टेशन बोलेंगे बच्चे को वो वर्ड्स जो होंगे याद होंगे, ठीक है। तो ये रही आज की वर्कशीट। वीडियो अगर पसंद आई हो, हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।